नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Mint Talk India में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे NCERT कक्षा चार की हिंदी पाठ्यपुस्तक रिमझिम का पाठ नंबर तीन, किरमिच की गेंद। और यह है भाग एक, जिसमें हम अध्याय व्याख्या और नए शब्दों के शब्दार्थ को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पाठ के शीर्षक यानी कि टाइटल ऑफ द चैप्टर का मतलब समझ लेते हैं। गेंद तो आप सबको पता है बॉल होता है, लेकिन किरमिच क्या है? किरमिच को इंग्लिश में कैनवस क्लॉथ भी बोलते हैं। कैनवस यानी कि किरमिच एक मोटा मजबूत कपड़ा होता है जिससे जूता, तंबू और बहुत सारे आइटम्स बनाए जाते हैं। उसी तरह कैनवस के इस कपड़े से बॉल भी बनाए जाते हैं जिसे कहते हैं किरमिच से बनी हुई गेंद। आज हम उसी एक तरह की गेंद की कहानी पढ़ने वाले हैं। गर्मी की छुट्टियां थी, समर वेकेशंस चल रहे थे, दोपहर का समय था जब दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ों के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में गिरी। दिनेश नाम का लड़का अपने घर में बैठे स्टोरी बुक्स पढ़ रहा था। अचानक से उसे आवाज सुनाई दी कि घर के पीछे जो गार्डन है, बगीचा है, उस जगह पे पेड़ों के पत्तों को हिलाते हुए कोई चीज जोर से आवाज करती हुई आके गिरी है। दिनेश आवाज से पहचान गया कि वह वस्तु क्या हो सकती है। वह एकदम से उठकर बरामदे की चिक सरका के बगीचे की ओर भागा। इमीडिएटली दिनेश उठकर बरामदे की ओर भागा। बरामदा क्या होता है? घर के पीछे जो खुली जगह होती है, जहाँ पे मम्मी थोड़ा सा किचन गार्डन बनाती है, थोड़ा सा बैठने की जगह होती है, जो कोर्टयार्ड होता है, वो है बरामदा। चिक एक तरीके का बांस का बना हुआ पर्दा होता है, जैसे आप इस फोटो में देख सकते हो। हमारे घर के पर्दे कपड़े के बने हुए होते हैं, लेकिन चिक जो है वो बांस से बना हुआ यानी कि बैम्बू से बना हुआ होता है, जो हमारे घर को ठंडा रखने में हेल्प करता है। तो दिनेश के घर में भी ऐसा बैम्बू से बना हुआ एक पर्दा था। उस पर्दे को हटा के, सरका मतलब हटा के, दिनेश बगीचे की ओर भागा। तभी मम्मी पीछे से चिल्लाई, अरे अरे बेटा, कहाँ जा रहा है? बाहर लू चल रही है। लू क्या होती है? हमारे देश के उत्तर भारत में यानी कि नॉर्थ इंडिया में जब गर्मी का मौसम होता है तब वहाँ पे बहुत गरम-गरम हवाएं चलती हैं, जो बहुत गर्म होती है, ड्राई होती है। उत्तर भारत जैसे कि उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, ये सभी स्टेट्स उत्तर भारत में आते हैं। तो दिनेश की मम्मी को चिंता हुई कि बाहर इतनी गरम-गरम हवाएं चल रही है, दिनेश बाहर जाएगा तो बीमार पड़ जाएगा, क्योंकि गर्म हवा जब बॉडी पे लगती है तो स्किन जल जाती है, लोग बीमार हो जाते हैं। दिनेश की माँ मशीन चलाते चलाते एकदम जोर से बोली, परंतु लेकिन दिनेश रुका नहीं। उसने पैरों में चप्पल भी नहीं पहनी थी। जून का महीना था, आप समझ सकते हो कितनी गर्मी है। धरती यानी कि जमीन तवे की तरह तप रही थी। तवे की तरह मतलब जब मम्मी रोटी बनाती है तवे पे, तवा कितना गर्म हो जाता है, वैसे ही ज़मीन भी मानो तवा बन चुकी थी, वो इतनी गर्म हो चुकी थी। तप रही मतलब गर्म हो गई थी। पर दिनेश को पैरों के जलने की भी चिंता नहीं थी। वह जहाँ से आवाज़ आई थी उसी ओर भागा चला, क्योंकि उसे तो मालूम करना था कि धम से आवाज़ करके जो चीज़ गिरी है वो क्या है। सामने की क्यारी में, क्यारी यानी कि रो, एक लंबी लाइन जिसमें हम अपने पौधों को उगाते हैं। तो दिनेश के घर के पीछे जो गार्डन था, उसकी मम्मी ने क्यारियों में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे उगाए थे। भिंडी यानी कि लेडीज फिंगर। और एक और सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। सीताफल यानी कि पंपकिन, कद्दू। और पंपकिन तो आपको पता है एक क्रीपर है जो ज़मीन पे बढ़ती है, ये पौधे की तरह ऊपर नहीं उगती क्योंकि पंपकिन बहुत भारी होता है। तो दिनेश के किचन गार्डन में भिंडी के पौधे थे, सीताफल की बेल थी, क्यारियों की चारों ओर हरे हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे। वृक्ष मतलब पेड़, लहरा रहे थे मतलब हवा में उनके पत्ते हिल रहे थे। दिनेश ने जल्दी जल्दी भिंडियों के पौधों को उलटना पलटना आरंभ कर दिया। मतलब गेंद गिरी है तो ज़मीन पे गिरी है और उसको ढूंढने के लिए सारे पौधों को वो हटा हटा के देख रहा था कि क्या गिरी है, क्या गिरी है। जब वहाँ कुछ नहीं मिला तो उसने सारी सीताफल की बेल छान मारी। मतलब भिंडियों के पौधों के नीचे जब कुछ नहीं मिली तो उसने सीताफल के बेल के नीचे भी पूरा चेक कर लिया। बराबर में ही घूस ने गड्ढे बना रखे थे। घूस एक तरीके का चूहा जैसा दिखने वाला जानवर होता है, लेकिन चूहा से थोड़ा बड़ा होता है और ये बरोज बना के यानी कि ज़मीन पे गड्ढे बना के अपना घर बनाता है। तो दिनेश के गार्डन में घूस ने भी बहुत सारे गड्ढे बना के रखे थे। ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह मतलब दिनेश की नज़र पड़ी तो उसने देखा कि गड्ढे के ऊपर ही एक बिल्कुल नई चमचमाती चमकती हुई किरमिच की गेंद पड़ी हुई है। दिनेश ने हाथ बढ़ाकर गेंद को उठा लिया। लगता था जैसे किसी ने उसे आज ही बाजार से खरीदा है, क्योंकि न्यू थिंग्स, नई चीज़ें हमेशा एकदम चमचमाती रहती है, चकमक करती हुई क्लीन दिखाई देती है। उसने उसे उलट पलट कर देखा कि कहीं किसी का नाम लिखा है क्या, परंतु कुछ भी समझ नहीं आया। नज़र उठाकर उसने पास की तिमंजिला इमारत की ओर देखा। तिमंजिली मतलब तीन मंजिल वाली इमारत, थ्री फ्लोर्स बिल्डिंग। इमारत मतलब बिल्डिंग। दिनेश को लग रहा था कि कोई बच्चा शायद खेल रहा है जिसकी बॉल उसके बगीचे में आके गिरी है, कि किसी बच्चे ने इसे ऊपर से फेंका हो, परंतु उस इमारत के इस ओर खुलने वाली सभी दरवाजे और खिड़कियां बंद थे।
छत की मुंडेर से लेकर, छत की मुंडेर मतलब छत की दीवार का ऊपर उठा हुआ भाग जिससे कि कोई गिर ना जाए। छत की मुंडेर से लेकर नीचे तक तेज धूप चिलचिला रही थी। चिलचिलाना मतलब चमकना, शरीर में चुभना। जब बाहर बहुत गर्मी होती है और हम बाहर जाते हैं तो हमें ऐसा लगता है ना हमारा स्किन बर्न हो रहा है। सूरज की गर्मी जैसे हमारे शरीर में चुभ रही है, प्रिक हो रही है, उसी को कहते हैं चिलचिलाना। फिर कौन खरीद सकता है नई गेंद? दिनेश ने अपने सारे फ्रेंड्स सुधीर, अनिल, अरविंद, आनंद, दीपक सभी के नाम मन में दोहराए, मतलब याद किए। यदि गेंद खरीदी भी है तो इस दोपहरी में, इतने गर्म आफ्टरनून में इसे नीचे कौन फेंकेगा? हो ना हो यह गेंद बाहर से ही आई है। उसने सड़क पर बने गोल चक्कर के बगीचे की ओर देखा। गोल चक्कर क्या होता है? सड़क पर बना ऐसा एक राउंडल होता है ना, जिसके आसपास घूम के हम टर्न ले सकते हैं। कई बार राउंडल के बीच में एक छोटा सा गार्डन भी बना हुआ होता है जिसपे बच्चे खेलते हैं, बैठने की जगह होती है, फाउंटेन होता है, स्टैचूज होता है। तो दिनेश ने वहाँ पे भी देखा, परंतु वहाँ दिनेश को केवल दो चार गायें मतलब काउज ही दिखाई पड़ी जो पेड़ों के नीचे सुस्ता रही थी। सुस्ताना मतलब आलस में सोए रहना। उसे ध्यान आया कि जाने कितनी बार अपने मोहल्ले के बच्चों की गेंद, मोहल्ला मतलब उसका एरिया जहाँ पे वो रहता है, उसके मोहल्ले की बच्चों की गेंदें क्रिकेट खेलते हुए दूर चली गई और फिर कभी नहीं मिली। अक्सर बच्चे इतने ज़ोर का सिक्सर मारते हैं कि गेंद बहुत दूर चली जाती है और हमें वापस नहीं मिलती। उसी तरह एक बार तो एक गेंद एक चलते हुए ट्रक में भी जा पड़ी थी। दिनेश का घर तो रास्ते के साइड में था। उसी तरह एक बार सिक्सर मारने पे बॉल ट्रक के अंदर जा गिरी थी और ट्रक निकल गई थी। दिनेश ये सब सोच रहा था, तभी भीतर से माँ की आवाज़ आई, अरे दिनेश तू सुनेगा नहीं, सब अपने अपने घरों में सो रहे हैं और तू धूप में घूम रहा था। दिनेश गेंद को हाथ में लिए हुए भीतर आ गया, अंदर आ गया। फिर ठंडे फर्श पर बिछी चटाई पर, चटाई मतलब फ्लोर मैट जो अक्सर हम गर्मियों के टाइम पे ज़मीन पे बिछाते हैं, तो दिनेश भी वहीं पे लेट गया। सोचने लगा कि भले ही ये गेंद मोहल्ले में से किसी की ना हो, परंतु ईमानदारी इसी में है, मतलब ऑनेस्टी इसी में है कि एक बार मैं सबको पूछ लूँ, एक बार सबसे पूछ लिया जाए। गर्मी की छुट्टियां थी, बच्चों ने खेलने की सुविधा को ध्यान में रखते हुए एक क्लब बनाया हुआ था। क्लब बच्चों का एक ग्रुप होता है जहाँ पे बच्चे एक साथ आके खेलते हैं, आपस में चीज़ें शेयर करते हैं। उस क्लब में सभी बच्चों के लिए बल्ले थे, बल्ले यानी कि क्रिकेट बैट्स, और गेंद खरीदने के लिए वे आपस में क्लब का चंदा देकर पैसे इकट्ठा कर लेते थे। मतलब कि सभी बच्चे अपने घर से थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करके लाते थे, चंदा इकट्ठा करते थे और उसी जमा पैसे से वो बॉल खरीदते थे और एक साथ खेलते थे। शाम को सारे बच्चे इकट्ठा हुए, एक साथ हुए। दिनेश ने सभी से पूछा, मुझे एक गेंद मिली है, अगर तुम में से किसी की गेंद खो गई हो तो वह गेंद की पहचान बताकर मुझसे ले सकता है। पहचान यानी कि गेंद का कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क की गेंद कैसे दिखती है, किस कलर की है, छोटी है या बड़ी है। तभी अनिल बोला, गेंद तो मेरी खोई है। दिनेश ने पूछा, कब खोई थी तेरी गेंद? अनिल ने कहा, यही कोई चार महीने पहले। दिनेश ने कहा, तो फिर गेंद तेरी नहीं है, फिर वह मेरी होगी। सुधीर ने तुरंत उस पर अपना अधिकार जमाते हुए कहा। अधिकार जमाना मतलब अब किसी चीज को जबरदस्ती अपना बताना। दिनेश ने पूछा, वह कैसे? सुधीर ने कहा, तू मुझे गेंद दिखा दे, मैं अपनी निशानी बता दूंगा। निशानी मतलब वही आइडेंटिफिकेशन मार्क जिससे कि हम अपने सामान को पहचानते हैं। वाह, ये कैसे हो सकता है? दिनेश बोला, गेंद देखकर निशानी बताना कौन सा कठिन काम है, बिना देखे बता तो जानू। तभी ऊपर से दीपक उतर आया। दीपक अपना मतलब सिद्ध करने में, मतलब अपना काम करवाने में तथा अवसर पड़ने पर, मतलब मौका मिलने पर सभी को मित्र बना लेने में चतुर था। बहुत ही कनिंग था दीपक। गेंद की बात सुनकर दीपक बोला, गेंद मेरी है। वो भी गेंद को पाना चाहता था। कैसे तेरी है? सभी ने एक साथ पूछा। कल ही तो तू कह रहा था कि इस बार तेरे पापा तुझे गेंद लाने के लिए पैसा नहीं दे रहे हैं। फिर दीपक बोला, मेरी गेंद तो पाँच महीने पहले खोई थी, जब बड़े भैया की शादी हुई थी ना, तभी सुनील ने मेरी गेंद छत पर से नीचे फेंक दी थी। दिनेश अच्छी तरह जानता था कि दीपक तो मौके का फायदा उठाता है और वैसे भी दीपक की गेंद पाँच महीने पहले खोई थी और यह कभी हो ही नहीं सकता कि गेंद पाँच छः महीने पड़ी रही हो ज़मीन पे और उस पर मिट्टी का एक भी दाग ना लगे। फिर दीपक ने कहा, मैं कुछ नहीं जानता, गेंद मेरी है, वह मेरी है और सिर्फ मेरी। दीपक भी उस पर अपना अधिकार जमाते हुए बोला, अरे जाजा, बड़ा आया गेंद वाला। अनिल ने दिनेश का साथ देते हुए पूछा, क्या सबूत है? सबूत यानी कि प्रूफ कि यही गेंद नीचे फेंकी थी। दीपक ने कहा, हाँ सबूत है, मुझे गेंद दिखा दो, मैं फौरन बता दूंगा। दिनेश ने देखा कि झगड़ा बढ़ रहा है। गेंद हथियाने के लिए, मतलब ज़बरदस्ती किसी चीज़ को अपना बनाने के लिए, तो दीपक भी गेंद को हथियाने के लिए सुधीर और सुनील का सहारा ले रहा है। ये तीनों ग्रुप्स बना रहे हैं मिलके, दीपक, सुनील और सुधीर। वह जानता था कि यदि गेंद दीपक के पास चली गई तो ये तीनों मिलकर खेलेंगे। फिर दिनेश बोलता है, अच्छा मैं गेंद ला रहा हूँ, परंतु जब तक पक्का सबूत नहीं मिलेगा मैं किसी को दूंगा नहीं, दिनेश ने कहा। उसके बाद गेंद आ गई। दीपक उसे देखते ही बोला, यह मेरी है, यही है मेरी गेंद, यह लाल रंग का निशान मेरे ही गेंद पर था। फिर अनिल बोला, वाह, सभी गेंदों पर ऐसे ही निशान होते हैं। अनिल ने दिनेश का साथ देते हुए कहा। दीपक ने फिर जोर लगाया, मैं अपने पापा से कहलवा सकता हूँ कि गेंद मेरी है। अनिल बोलता है, अरे जा, ऐसे तो मैं भी अपने बड़े भाई से कहलवा सकता हूँ कि गेंद दिनेश की है। कहलवाना मतलब किसी और से अपनी बातें बुलवाना। दीपक थोड़ा झगड़े के मूड में आ गया। कुछ भी हो, गेंद मेरी है, दीपक ने उसे धरती पर मारते हुए कहा। धरती पर टप्पा पड़ते ही मतलब मतलब जमीन पर बाउंस करना, तो दीपक ने भी गेंद को जमीन पर मारते हुए कहा, धरती पर टप्पा पड़ते हुए मेरी गेंद में से ऐसी ही आवाज आती थी। फिर से अनिल उसे काउंटर करने के लिए बोला, मेरे साथ बाजार चल, दुकानों पर जितनी गेंदें हैं सभी के टप्पे की आवाज़ ऐसी ही होगी। अनिल ने फिर उसकी बात काट दी। दीपक को और गुस्सा आ गया। अच्छी बात है, तो मैं इसे सड़क पर फेंक दूंगा, देखूं कैसे कोई खेलेगा। दीपक ने जैसे ही गेंद को सड़क पर फेंकने के लिए हाथ उठाया कि अनिल और दिनेश ने उसे पकड़ लिया। अब दीपक ने रुआ से होते हुए, मतलब रोने जैसा फेस बनाते हुए अपनी अपना अंतिम हथियार आजमाया, मतलब लास्ट ट्राई मारा उसने। उसने बोला, या तो गेंद मुझे दे दो, नहीं तो मैं इसके पैसे सुनील से लूँगा, क्योंकि पाँच महीने पहले सुनील ने ही दीपक की गेंद छत में से फेंकी थी। अब तो सुनील, दीपक और सुधीर का गुट मजबूत होने लगा था। उन तीनों का यही कहना था कि गेंद दीपक की ही है और उसे ही मिलनी चाहिए, और ये तीनों एक साथ गुट यानी कि ग्रुप बना रहे थे। लेकिन दिनेश तब तक चुप ही था। वास्तव में मतलब एक्चुअली असलियत में दिनेश का मन उस समय सबके साथ मिलकर उस गेंद से खेलने को ही कर रहा था। वह बोला, अब चुप भी रहो, झगड़ा बाद में कर लेंगे। अपने अपने बल्ले ले आओ, बैट्स ले आओ, पहले हम खेल लें। पाँच मिनट के भीतर ही खेल आरंभ हो गया। सभी बच्चे मज़े से खेलने लगे। दिनेश बल्लेबाजी कर रहा था, दिनेश ही बैटिंग कर रहा था। अभी दो चार बार ही खेला था कि वह चमकदार नई गेंद एकदम जोर से उछली और दरवाज़ा पार करके सड़क पर जाते हुए एक स्कूटर में बनी सामान रखने की जालीदार टोकरी में जा गिरी। इतने जोर का सिक्सर मारा दिनेश ने कि वो नई चमकदार किरमिच की गेंद उछल के स्कूटर के डिक्की में जा गिरी। स्कूटर वाले को शायद पता भी नहीं चला, क्योंकि स्कूटर वाले का ध्यान तो रास्ते पे था, वो एकदम स्ट्रेट देख रहा था। तेजी से चलते हुए स्कूटर के साथ गेंद भी चली गई। बच्चे पहले तो चिल्लाते हुए स्कूटर के पीछे भागे, परंतु जल्दी ही सब रुक गए, क्योंकि वे समझ गए थे कि स्कूटर के पीछे भागना बेकार है। अंकल को तो सुनाई नहीं देगा और स्कूटर की स्पीड उनके भागने की स्पीड से तो बहुत ज़्यादा थी। एक पल के लिए, मतलब एक सेकंड के लिए, सभी ने एक दूसरे की ओर देखा और फिर सभी ठहाका मारकर हंस पड़े। मतलब बहुत ज़ोर ज़ोर से हंस पड़े कि जिस गेंद के लिए वो इतना झगड़ा कर रहे थे, जो उनमें से किसी की भी नहीं थी, आखिरकार वो गेंद भी चली गई। इस कहानी को लिखने वाली हैं शांता कुमारी जैन। अब हम एक और बार नए और कठिन शब्दों का अर्थ जान लेते हैं। वस्तु मतलब चीज़, धम से गिरना मतलब ज़ोर से आवाज़ करके गिरना, बरामदा यानी कि घर के पीछे खुला हुआ हिस्सा जहाँ पे हम बहुत सारे काम करते हैं, बगीचे बनाते हैं, चिक यानी कि बांस का बना हुआ पर्दा, सरका लेना यानी कि हटा देना, लू यानी कि उत्तर भारत में गर्मी के मौसम में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा, तपना यानी कि गर्म होना, क्यारी यानी कि छोटी-छोटी मेड़ों से घिरी हुई वो स्थान जहाँ पे हम पौधे लगाते हैं रोज़ में। उसके बाद है बेल यानी कि ज़मीन पर बढ़ने वाले पौधे, क्रीपर्स, वृक्ष यानी कि पेड़, आरंभ यानी कि शुरू होना, तिमंजिली यानी तीन मंजिला वाली, थ्री फ्लोर्स वाली इमारत यानी कि बिल्डिंग, छत की मुंडेर मतलब छत की दीवार का ऊपर उठा हुआ भाग जिससे कि कोई गिर ना जाए, घूस यानी चूहे जैसा दिखने वाला पर थोड़ा बड़ा जानवर, चमचमाती मतलब चमकती हुई कोई नई चीज़, किरमिच यानी मोटा मजबूत कपड़ा, क्लब एक ऐसी जगह जहाँ पे बच्चे एक ग्रुप बनाते हैं और एक साथ खेलने के लिए चीज़ें जमा करते हैं, निशानी यानी कि पहचान करने के लिए कोई निशान, सिद्ध करना यानी कि अपना काम पूरा करना, अवसर यानी कि मौका, चांस, चतुर यानी कि बुद्धिमान, होशियार, हथियाना यानी किसी और की चीज़ को ज़बरदस्ती अपना बोलना, अपने कब्जे में लेना, रुआसे होते हुए मतलब रोनी सी शक्ल बनाते हुए, ठहाका यानी कि ज़ोर की हंसी, ऊंची आवाज़ में हंसना। और इसी के साथ हमने अपने अध्याय व्याख्या को ख़त्म किया। भाग दो में हम इस पाठ के टेक्स्ट बुक क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न या फिर सवाल हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम मिलेंगे बहुत ही जल्दी हमारे भाग दो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एवं अपना दिन शुभ हो। Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.